Welcome और welcome back to LearnTalkies. आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे about state emergency. Last class में हमने डिस्कस किया था अबाउट नेशनल इमरजेंसी, जिसकी बात आर्टिकल 352 में की गई थी। आर्टिकल 356 बात करता है अबाउट State Emergency, जिसे President Rule भी बोला जाता है। अब तीन ऐसे रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से State में इमरजेंसी लगाई जा सकती है। सबसे पहला, अगर State की गवर्नर खुद प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन भेज दे कि जो ये State है, यहाँ की जो स्टेट गवर्नमेंट है वो कॉन्स्टिट्यूशनली काम नहीं कर पा रही है, और प्रेसिडेंट को लगता है कि जो गवर्नर ने रिकमेंडेशन दी है वो बिल्कुल ठीक है, तो उस State में State Emergency लग जाएगी। सेकेंड रीज़न, अगर प्रेसिडेंट को खुद लगता है कि स्टेट लेजिस्लेचर, किसी भी State की स्टेट लेजिस्लेचर है कॉन्स्टिट्यूशनली काम नहीं कर रही है, is unable to function according to constitution provisions, तब भी उस State में State Emergency लगाई जा सकती है। थर्ड, आर्टिकल 365 है, उसके अकॉर्डिंग अगर कोई भी State सेंटर के दिए हुए डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही है तो वहाँ पे भी State Emergency लगाई जाती है। ड्यूरेशन एंड पार्लियामेंट के अप्रूवल की बात करते हैं तो आर्टिकल 356 है वो प्रेसिडेंट को पावर तो देता है State Emergency लगाने की, बट दोनों हाउसेस की अप्रूवल भी चाहिए होगी। दोनों हाउसेस की सिंपल मेजॉरिटी अगर मिल जाती है State में State Emergency लगाई जाएगी। State Emergency 6 मंथ के लिए लगाई जाती है। अगर हम नेशनल इमरजेंसी की बात करते हैं तो नेशनल इमरजेंसी में भी सेम था कि 6 मंथ के लिए जो इमरजेंसी है लगाई जाती है, अगर उसको एक्सटेंड करना है और टाइम के लिए तो दोबारा पार्लियामेंट की अप्रूवल चाहिए होगी। तो सेम यहाँ पे है, बट डिफरेंस क्या आ जाता है, वहाँ पे बोला है नेशनल इमरजेंसी कितने मर्जी टाइम के लिए आप लगा सकते हो जब तक आपको ज़रूरत फील हो रही है। बट यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है कि मैक्सिमम 3 साल है जब आप State Emergency लगा सकते हो, इससे ज़्यादा टाइम के लिए आप State Emergency नहीं लगा सकते। तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक तो 6 मंथ के लिए जो State Emergency लगाई जाती है, अगर एक्सटेंड करना है तो नेक्स्ट 6 मंथ के लिए इमरजेंसी लगाई जाएगी। मैक्सिमम 3 साल के लिए सिर्फ इमरजेंसी लगाई जा सकती है, उससे ज़्यादा नहीं। अगर State Emergency को हटाना है तो वो पावर किसके पास आ जाती है, प्रेसिडेंट के पास पावर है, उसके लिए उन्हें पार्लियामेंट्री अप्रूवल भी नहीं चाहिए। State Emergency को लेके एक अमेंडमेंट होती है 44th constitutional amendment 1978। इस अमेंडमेंट के अंडर पहले तो जो 3 साल का टाइम दिया गया था कि आप State Emergency है जो 3 साल के लिए लगा सकते हो मैक्सिमम, उसे 1 साल के लिए कर दिया था और बोला था कि अगर आप 1 साल से ज़्यादा एक्सटेंड करना चाहते हो State Emergency को तो 2 रीजंस हो सकते हैं सिर्फ। सबसे पहला, अगर किसी भी State में या पूरे इंडिया में, पूरे कंट्री में नेशनल इमरजेंसी लगी है तब आप वहाँ पे इमरजेंसी State में एक्सटेंड कर सकते हो। या फिर दूसरा रीज़न हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन बोल दें कि किसी भी रीज़न की वजह से हम वहाँ के इलेक्शंस नहीं करवा सकते, उस State के इलेक्शंस दोबारा इलेक्शंस नहीं करवा सकते, तब भी वहाँ पे President Rule लग जाता है। तो ये था अबाउट State Emergency. नेक्स्ट आता है Financial Emergency. Financial emergency की बात की गई है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 360 में।
Financial Emergency की बात अगर की जाए तो सारी पावर किसके हाथ में आ जाती है? सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में आ जाती है। आर्टिकल 360 Part 18 के अंडर आता है। वहाँ पे प्रेसिडेंट को पावर दी गई है कि अगर आपको लगता है किसी भी State में या आपके कंट्री में कहीं पे भी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं है या कोई भी फाइनेंशियल क्राइसिस आ रही है तो वहाँ पे Financial Emergency लगाई जाती है। Financial Emergency को लेके दो अमेंडमेंट्स हुई थी। सबसे पहले the 38th amendment act of 1975। इसके अंडर क्या बोला था कि अगर Financial Emergency लगानी है तो वो फाइनल डिसीजन जो होगा वो किसके हाथ में होगा? प्रेसिडेंट के हाथ में होगा, और उसके लिए हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं है जुडिशियल रिव्यू की, यानी जुडिशियल रिव्यू को नीचे कर दिया प्रेसिडेंट के डिसीजन से। प्रेसिडेंट ने जो बोल दिया, जब बोल दिया, तभी Financial Emergency लग जाएगी। नेक्स्ट आता है 44th amendment act, जिसे एक टर्निंग पॉइंट बोला जाता है। 44th amendment act के अंडर बहुत सारी चेंजेस की गई थी, जिसके अंडर 38th constitution amendment act को भी डिलीट कर दिया था और बोला था ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जब Financial Emergency आएगी आपको जुडिशियल रिव्यू की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जुडिशियल रिव्यू की आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। प्रेसिडेंट की जो प्रोक्लेमेशन है वो Financial Emergency में ज़्यादा नहीं हो सकती जुडिशियल रिव्यू की, यानी जुडिशियल रिव्यू तो आपको लेना ही पड़ेगा, जो 38th amendment act के अंदर उन्होंने ख़त्म कर दिया था। 44th ने बोला कि जुडिशियल रिव्यू तो आपको लेनी ही पड़ेगी। अगर हम पार्लियामेंट के अप्रूवल की बात करते हैं तो पार्लियामेंट के अप्रूवल है जो दोनों हाउसेस के अप्रूवल चाहिए होगी जब भी Financial Emergency लगानी है, और दोनों हाउसेस को 2 मंथ का टाइम दिया जाएगा डिसीजन लेने के लिए। बट बाय चांस ऐसा हो जाए कि वो 2 मंथ का जो टाइम दिया गया उसमें लोकसभा जो है डिसॉल्व हो जाए और अगर राज्यसभा अप्रूवल दे दे इस चीज़ के लिए तो उस टाइम पे क्या होगा? तो लोकसभा प्रेजेंट नहीं है, तो सबसे पहली चीज़ जो Financial Emergency है वो सिर्फ 30 डेज़ के लिए लगाई जाएगी जब तक लोकसभा दोबारा वहाँ पे आके नहीं बैठती है। ड्यूरेशन की बात करते हैं, जैसे 6 मंथ के लिए नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है, State Emergency भी 6 मंथ के लिए लगाई जाती है। बट अगर हम Financial Emergency की बात करें तो कोई भी ऐसा फिक्स टाइम नहीं है कि कितने टाइम के लिए लगाई जाएगी Financial Emergency. तो once approved by both the houses of the parliament, the financial emergency in India continue until it is repealed. एक बार दोनों हाउसेज ने डिसीजन दे दिया, अप्रूवल दे दिया, तो Financial Emergency तब तक कंटिन्यू रहेगी जब तक उसको हटाया नहीं जाता। उसके अलावा दो और चीज़ें हैं जो नेशनल इमरजेंसी में क्या होता था या फिर State Emergency, दोनों में क्या होता था कि अगर 6 मंथ के लिए आपने इमरजेंसी लगाई है तो नेक्स्ट 6 मंथ अगर आप एक्सटेंड करना चाहते हो तो आपको पार्लियामेंट अप्रूवल चाहिए होगी। बट Financial Emergency में आपको बार बार पार्लियामेंट्री अप्रूवल नहीं चाहिए, एक बार लग गई, जब तक हटाई नहीं जाएगी वो Financial Emergency कंटिन्यू रहेगी।
उसके अलावा सेकंड चीज़ क्या बोली है, the function of financial emergency is not subjected to any time limit. कोई भी टाइम लिमिट नहीं है। जैसे State Emergency पहले 3 साल की थी, फिर उसे 1 साल का कर दिया, और नेशनल इमरजेंसी है वो बोला जब तक आप चाहो तब तक लगा सकते हो। वैसे ही यहाँ पे भी कोई टाइम लिमिट्स नहीं दी गई, जब तक आपको लगता है कि फाइनेंशियल क्राइसिस हमारे ठीक नहीं हो रहे हैं तब तक आप Financial Emergency लगा सकते हो। Financial Emergency लगाने के लिए भी सिंपल मेजॉरिटी चाहिए दोनों हाउसेस की, यानी लोकसभा और राज्यसभा की जो मेजॉरिटी वोट है वो 50% ही चाहिए। अगर हम Financial Emergency को हटाने की बात करते हैं तो वो पावर किसके पास है, वो प्रेसिडेंट के पास है। वो कभी भी हटा सकते हैं और उसको हटाने के लिए उन्हें कोई भी अप्रूवल पार्लियामेंट की नहीं चाहिए। अब Financial Emergency लगी है तो उस Financial Emergency में क्या आउटकम्स, क्या कॉन्सिक्वेंसेस निकलते हैं। After the parliament approved the state of emergency, the union assumed the complete control to the country financial affairs. अगर कभी State में इमरजेंसी लग जाती है तो यूनियन के पास सारी पावर आ जाती है कि जितने भी फाइनेंशियल क्राइसिस है, फाइनेंशियल अफेयर्स है, वो सारी यूनियन संभालेगी, अगर नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट संभालेगी। Second, the union government may provide financial directive to any of the state and the president may ask the state. Union government किसी भी State में Financial Emergency लगा सकती है और प्रेसिडेंट उस State को बोल सकता है जो भी आप अपने गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को पे दे रहे हो उसे थोड़ा कम किया जाए, यानी अगर आप किसी को 40,000 दे रहे हो तो उसको कम करके 20,000 दे, यानी उनकी पे को कम कर दिया जाए फाइनेंशियल कंडीशंस को ठीक करने के लिए। उसके अलावा सेकेंड चीज़ क्या बोलिए कि जितने भी मनी बिल्स थे जो State लेजिस्लेचर के अंडर आते थे, जितने भी बिल्स थे, अब उन सारे बिल्स को कंसिडर कौन करेगा, पार्लियामेंट ही देखेगी, वो मनी बिल्स होंगे। अब उन्होंने जो पे कट करने की बात की थी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ की, तो उन्होंने ये बोला कि अगर हम सेंटर की भी बात करते हैं कि अगर आपको पूरे कंट्री में ही Financial Emergency लगाई जा रही है या अगर किसी State में भी लगाई जा रही है तो आपने गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की तो पे को कट करना है, उसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजेस होंगे उनकी पे को भी आपने कम करना है। यानी जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं या जितने भी जजेस हैं इन सब की पे को कम किया जाएगा फाइनेंशियल क्राइसिस को ठीक करने के लिए। और अगर हम बात करें कि आज तक कितनी बार Financial Emergency लगी है, तो हमारे कंट्री में no financial emergency has been declared so far in India even though there was a financial crisis in 1991। 1991 में फाइनेंशियल क्राइसिस आए थे, बट आज तक कभी भी इंडिया में फाइनेंशियल इमरजेंसीज नहीं लगाई गई। तो ये था आपका टॉपिक जिसमें हमने state emergency and financial emergency के बारे में डिस्कस किया। एक ओवरव्यू लेते हैं, क्विक रिव्यू लेते हैं थोड़े क्वेश्चंस को डिस्कस करके। Under which article financial emergency can be proclaimed, तो वो आर्टिकल 360 है। आर्टिकल 360 के अंडर हम फाइनेंशियल इमरजेंसीज लगा सकते हैं।
Financial emergencies लगाता कौन है, किसके पास पावर है? तो वो पावर किसके पास आ जाती है? प्रेसिडेंट के पास पावर आ जाती है। When the financial emergency is proclaimed, financial emergencies कब लगाई जाती है? जब भी आपके State में या आपके कंट्री में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं रहती है तब आप Financial Emergency लगा सकते हो। और वो प्रेसिडेंट के पास पावर है, जब उन्हें लगेगा, जब वो सेटिस्फाई होंगे कि ये सिचुएशन एक्चुअल में है जब हमने Financial Emergency लगवानी है, तो Financial Emergency लग जाएगी। आज तक इंडिया में कितनी बार Financial Emergency लगी है? तो अभी तक इंडिया में एक भी बार Financial Emergency नहीं लगी। I hope आपको आज का टॉपिक समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है do let me know in the comment section. मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है do like, share and subscribe to the channel.